हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका PCS BABA में। दोस्तों, आज हम पूरा का पूरा झारखंड का सेंसस जो है वो मैप के थ्रू पढ़ेंगे, ठीक है, जिससे पिक्टोरिकली आपके दिमाग में सब कुछ छप जाए। दो से तीन बार आप रिवीजन करेंगे तो सेंसस से रिलेटेड कोई भी दिक्कत आपको नहीं आएगी। आप इसको पढ़ने के बाद कोई भी प्रैक्टिस सेट है उसको सॉल्व कर सकते हो, फिर आप देखोगे कि आप किस तरह से उसे अच्छे से सॉल्व कर पा रहे हो, ठीक है। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले शुरुआत करते हैं झारखंड में जो सेंसस हुआ था वो किस नंबर का था, ठीक है। तो सेंसस क्या होता है? सेंसस सेंट्रल होता है। तो जो सेंट्रल सेंसस हुआ था, जो उसका नंबर होगा वही झारखंड का नंबर होगा, ठीक है। एक ही साथ होता है ना सेंट्रल, मतलब सेंसस। सेंसस आपका सेंट्रल लिस्ट में है। सेंसस 2011 जो हुआ था वो पंद्रहवां सेंसस हुआ था, ठीक है। 2011 में जो सेंसस हुआ था पंद्रहवां हुआ था। और अगर आज़ादी के बाद देखा जाए तो वो आपका हुआ था सातवां, ठीक है। तो याद रखेंगे आप, सेंसस 2011 पंद्रहवां नंबर का था और आज़ादी के बाद सातवां नंबर का, ठीक है। उसके बाद अब आते हैं हम झारखंड के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। झारखंड की जो जनसंख्या है वो है तीन करोड़ उनतीस लाख अट्ठासी हजार एक सौ चौंतीस। शॉर्ट में लिखे तो three point two nine crore, तीन करोड़ उनतीस लाख अट्ठासी हजार एक सौ चौंतीस। झारखंड जनसंख्या के अनुसार आपसे पूछा जाए कि भारत में रैंक क्या है तो चौदहवां रैंक है। भारत की कुल जनसंख्या, इंडिया के टोटल पॉपुलेशन का कितना परसेंट लोग झारखंड में निवास करते हैं, तो ये है आपका 2.73, ठीक है। अब इसके बाद दो डाटा और याद रखना है कि जो पॉपुलेशन है उसमें विलेज मतलब गांव में लगभग 76% लोग रहते हैं और शहर में आपके 24% लोग रहते हैं, ठीक है। अगर मेल पॉपुलेशन की बात की जाए तो इक्यावन दशमलव तीन दो प्रतिशत मेल है, ठीक है, टोटल पॉपुलेशन में। और फीमेल जो है, महिलाएं जो हैं वो है 48.68%। अगर नंबर में तो आप याद कर सकते हो शॉर्ट में 1.69 करोड़ मेल और 1.60 करोड़ फीमेल, ठीक है, याद रखना होगा आपको। चलिए कुछ और डाटा देखते हैं। यहाँ पे कुछ डाटा है।
पॉपुलेशन डेंसिटी, जो जनसंख्या घनत्व होता है पर स्क्वायर किलोमीटर में कितने लोग रह रहे हैं उसे हम जनसंख्या घनत्व कहते हैं। तो पॉपुलेशन डेंसिटी जो झारखंड का है वो है 414। उसके बाद आ गया डिकेडल ग्रोथ, ठीक है, इसको जूम कर देता हूं थोड़ा। डिकेडल ग्रोथ, डिकेडल ग्रोथ मतलब हर 10 साल में कितना ग्रोथ होता है। तो डिकेडल ग्रोथ है 22.4, ठीक है, परसेंटेज में आता है। सेक्स रेशियो जो है हमारा वो है 948। लिटरेसी, लिटरेसी जो है वो है 66.41। अगर मेल लिटरेसी की बात करें तो 76.84 और फीमेल लिटरेसी की बात करें तो 55.42। आप याद कर सकते हो 56, 76, 66 लगभग याद करने के लिए कि अगर ऑप्शन थोड़ा दूर दूर का हो तो आसानी से आप उसे टिक मार सको। अब आ गया वेरी इंपॉर्टेंट जो एग्जाम में आपसे पूछ सकता है, एसटी का पॉपुलेशन कितना है। तो एसटी पॉपुलेशन कुल झारखंड की आबादी का छब्बीस दशमलव दो एक है, twenty six point one percentage. Number में देखें तो 86.45 लाख, ठीक है। अब आते हैं SC population. SC population total है 39.85 लाख और परसेंटेज में देखें तो 12.08, ठीक है। उसके बाद एक चीज और देखें कि झारखंड में हिंदू सबसे ज़्यादा रहते हैं 67%, मुस्लिम 14%, क्रिश्चियन चार दशमलव तीन परसेंट, सिख point two two, Jain point zero five और बुद्ध पॉइंट जीरो थ्री। तो जैन और बुद्ध में कंफ्यूजन होगा तो आप याद रखेंगे कि बुद्ध सबसे कम है और जैन बुद्ध से ज़्यादा है। वैसे भी झारखंड में आप देखोगे कि पार्श्वनाथ मंदिर जैन को डेडिकेटेड है तो ऑब्वियसली जैन का जो पॉपुलेशन होगा वो ज़्यादा होगा, ठीक है। अब अगर हम देखें सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन किस राज्य में है तो वो है यूपी में, फिर महाराष्ट्र में और तीसरे नंबर पे बिहार। सबसे कम पॉपुलेशन कहाँ है तो सिक्किम में है। डिवीज़न पॉपुलेशन की अगर हम करते हैं, ठीक है, डिवीज़न वाइज, तो मैक्सिमम जो जनसंख्या है वो नॉर्थ छोटा नागपुर में है, ठीक है, और जो मिनिमम जनसंख्या है वो पलामू प्रमंडल में है, ठीक है, पलामू में। इतना तक हो गया। तो ये था ओवरऑल डेटा, ठीक है। अब हम पढ़ेंगे स्टेट वाइज, ठीक है, एक एक चीज पकड़ते हैं। पहले हम शुरू करते हैं एसटी पॉपुलेशन से, ठीक है। तो एसटी पॉपुलेशन आप देखोगे, एक मिनट, हाँ ठीक है, चलो। तो ST population, maximum ST population कहाँ है तो आप देख रहे होगे ये रांची है। सबसे ज़्यादा एसटी जनसंख्या में रांची है। और यही आपसे परसेंटेज में पूछा जाए तो वो ये जिला आपको दिख रहा होगा खूंटी, 73.25 परसेंटेज, ठीक है। ये खूंटी जिला हो गया जहां सबसे ज़्यादा एसटी परसेंटेज में पाए जाते हैं।
अब सबसे कम एसटी कहाँ पाए जाते हैं? तो सबसे कम एसटी पॉपुलेशन आपके पाए जाएँगे कोडरमा में, और परसेंटेज में भी सबसे कम एसटी का परसेंटेज आपको कोडरमा में मिलेगा, ठीक है। अगेन रिवीजन, सबसे ज़्यादा एसटी पॉपुलेशन रांची में नंबर में, और अगर परसेंटेज में देखा जाए तो खूंटी में 73.25 परसेंटेज। सबसे कम एसटी पॉपुलेशन आपका है कोडरमा में, और नम परसेंटेज में देखा जाए तो सबसे कम है कोडरमा में 0.96, ठीक है। तो एसटी परसेंट एसटी पॉपुलेशन के बारे में हमने पूरा कंप्लीट कर लिया। अब हम आते हैं एससी पॉपुलेशन। तो एससी पॉपुलेशन नंबर वाइज सबसे ज़्यादा है पलामू में, अगर परसेंटेज वाइज देखा जाए तो एससी पॉपुलेशन सबसे ज़्यादा है आपका चतरा में 32 परसेंट, ठीक है। अब मिनिमम की बात करें तो मिनिमम जो एससी का पॉपुलेशन है वो है आपका यहाँ पे लोहारदगा में, ठीक है, दिख रहा होगा। और परसेंटेज में अगर देखा जाए तो मिनिमम जो एससी का परसेंटेज है वो है आपका पाकुड़ में। कितना परसेंटेज है? 3.1। अगेन रिवीजन, सबसे कम एससी की पॉपुलेशन है, सबसे ज़्यादा बात पहले करते हैं ना, सबसे ज़्यादा एससी पॉपुलेशन पलामू में नंबर में, अगर परसेंटेज में देखा जाए तो चतरा में 32 परसेंट। सबसे कम एससी पॉपुलेशन है आपका लोहरदगा में, और परसेंटेज में देखा जाए तो सबसे कम एससी पॉपुलेशन है पाकुड़ में। चलिए इतना तक हमने देख लिया। अब हम देखते हैं शिक्षा की। सबसे ज़्यादा लिटरेसी रेट है आपका रांची का 76 परसेंट, छिहत्तर परसेंट, ठीक है। मैन की भी लिटरेसी सबसे ज़्यादा यहाँ है, फीमेल के भी, ठीक है। और सबसे कम लिटरेसी है वो है आपका पाकुड़ में। पाकुड़ में कितना है तो 48.8, ठीक है, अड़तालीस दशमलव आठ परसेंट आपका पाकुड़ का लिटरेसी रेट है। चलिए लिटरेसी हमने देख लिया। अब हम देखते हैं पॉपुलेशन डेंसिटी, ठीक है, प्रति एक वर्ग किलोमीटर में कितने लोग रह रहे हैं, ठीक है। डेंसिटी जिसे हम हिंदी में बोलेंगे जनसंख्या घनत्व। तो पॉपुलेशन डेंसिटी अगर हम देखें, जनसंख्या घनत्व, तो सबसे ज़्यादा जनसंख्या घनत्व कहाँ है? तो आपको पता है ये है आपका धनबाद। सबसे ज़्यादा जनसंख्या घनत्व आपका धनबाद में देखने को मिलेगा, ठीक है। कितना है ये पूछा जा सकता है आपसे, तो 1316 मतलब 1316 आदमी रह रहे हैं एक स्क्वायर किलोमीटर में। और सबसे कम जनसंख्या घनत्व कहाँ है? तो सबसे कम जनसंख्या घनत्व आपका सिमडेगा में 159, एक सौ उनसठ आदमी रह रहे हैं आपके एक स्क्वायर किलोमीटर में, ठीक है।
अब इसके बाद हम देखते हैं जनसंख्या घनत्व हमने देख लिया, अब जनसंख्या देखते हैं। सबसे ज़्यादा जनसंख्या किसकी है? तो रांची की है, 29.14 लाख, मतलब 29 लाख लोग रांची में रहते हैं। और सबसे कम जनसंख्या जो है वो है आपका लोहरदगा का, 4.61, चार दशमलव छः एक लाख लोग जो है लोहरदगा में रहते हैं, ठीक है। अब हम देखते हैं नगरीय और शहरी जनसंख्या, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट। तो सबसे पहले हम देखते हैं नगरीय जनसंख्या। तो सबसे ज़्यादा सिटी पॉपुलेशन मतलब नगरीय जनसंख्या आपका धनबाद में है, ठीक है, और ये नंबर में भी है और परसेंटेज में भी है, ठीक है। तो maximum city population number wise या परसेंटेज वाइज दोनों आपका धनबाद में है, ठीक है, ये हो गया। अब अब हम देखते हैं कि सबसे कम जो है सिटी पॉपुलेशन कहाँ है। सबसे ज़्यादा तो हमने देख लिया, तो सबसे कम सिटी पॉपुलेशन जो परसेंटेज में है वो है आपका गोड्डा में, ठीक है। सबसे कम सिटी पॉपुलेशन कहाँ पे आपका? गोड्डा में है, मिनिमम सिटी पॉपुलेशन परसेंटेज में, ठीक है। अब हम देखते हैं कि मिनिमम सिटी पॉपुलेशन नंबर में, नंबर में सबसे कम जो सिटी पॉपुलेशन है वो कहाँ है? तो वो है आपका सिमडेगा में, ठीक है। तो याद रखेंगे आप, सिमडेगा में सबसे कम शहरी आबादी है नंबर में। अगर प्रतिशत में पूछा जाए तो कहाँ सबसे कम शहरी आबादी है, तो वो है आपका गोड्डा में। अब गांव की पॉपुलेशन की बात करते हैं। सबसे ज़्यादा गांव की पॉपुलेशन है आपका गिरिडीह में, और परसेंटेज में देखा जाए तो सबसे ज़्यादा गांव की पॉपुलेशन है गोड्डा में, ठीक है। और सबसे कम गांव की जो पॉपुलेशन है वो है आपका लोहरदगा में, गांव वहाँ पे कम है। और सबसे कम गांव की पॉपुलेशन, ठीक है, मिनिमम विलेज पॉपुलेशन, तो वो कहाँ पे है परसेंटेज में? परसेंटेज में तो यहाँ देखने को नहीं मिल रहा, आगे अगर होता है तो मैं आपको बता दूंगा। उसके बाद यहाँ तक हमने देख लिया, लिटरेसी देख लिया। अब क्या बचा? हाँ, एक चीज़ याद रखना है आपको, मैक्सिमम ओबीसी पॉपुलेशन, सबसे ज़्यादा ओबीसी जनसंख्या गिरिडीह में है। उसके बाद एक चीज़ हो गया वृद्धि, दशकीय वृद्धि दर जो कि है बाईस दशमलव चार एक। तो सबसे ज़्यादा दशकीय मतलब 10 साल 2001 और 2011 के बीच में कितना जनसंख्या में वृद्धि हुआ परसेंटेज में, तो सबसे ज़्यादा जनसंख्या वृद्धि दर है आपका कोडरमा में, ठीक है। कोडरमा में कितना है? 43.42 परसेंटेज, ठीक है। तो तैंतालीस दशमलव चार दो प्रतिशत कोडरमा में है। और सबसे कम वृद्धि दर जो हुआ है वो है आपका धनबाद में 11.99 परसेंटेज मिनिमम पॉपुलेशन ग्रोथ, ठीक है, न्यूनतम जनसंख्या वृद्धि दर। उसके बाद हम देखेंगे कि सेक्स रेशियो की बात करते हैं। सेक्स रेशियो 948 है। सबसे ज़्यादा सेक्स रेशियो जो है वो है पश्चिमी सिंहभूम का 1005, आप देख सकते हैं यहाँ पे। सबसे कम जनसंख्या जो सेक्स रेशियो है, लिंगानुपात जिसे हम हिंदी में बोलते हैं, ठीक है, तो सेक्स रेशियो सबसे ज़्यादा देख लिया हमने वेस्ट सिंहभूम में। सबसे कम सेक्स रेशियो आपका मिलता है धनबाद में, कितना होता है? 909, ठीक है। तो सबसे कम सेक्स रेशियो आपका धनबाद में है 909, याद रखेंगे आप। इसके अलावा तो मुझे लग रहा सारा चीज़ मैंने कंप्लीट करा दिया है। मैक्सिमम विलेज पॉपुलेशन हो गया है, maximum city, minimum literacy, minimum ठीक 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 ठीक। हाँ, तो आपका लगभग सारा मैंने सेंसस को कंप्लीट करा दिया, ठीक है। इतना पढ़ने के बाद आप प्रैक्टिस सेट लगा लीजिए। उसके बाद अगर कुछ क्वेश्चन नहीं बनता है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे, उसे जल्द ही बताया जाएगा, आपको सॉल्यूशन दिया जाएगा, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपका रिस्पांस अच्छा रहा तो सीरीज आगे भी कंटिन्यू रहेगी, ठीक है।